हरियाना की डिप्टी सीम दुशन चोटाला ने उपराश्टुपती जवदीव धनकड से मुलाकायत की इस दोरान उनों ने कई बुद्दो पर चर्चा की सुनाली फोगाच हत्या मामले में MH1 को एहम दस्तवेस बिले हैं इस डॉक्यूमेंट में सुधीर सांगवान ने सुनाली को अपनी पत्नी बताया था सुसाइटी के रिजिडेंट इड़ फर्मेशन फार्म में उसने सुनाली को अपनी पत्नी घोशित किया था इस वाम में फ्लाट में रहने वाले लोगों को जानकारी देनी होती है जिस पे सुधीर ने सुनाली को अपनी पत्नी बताया था कर्मचारियों की लेट लवी टीवी के खलाफ सीम फ्लाइंग की टीम फरिदबाद में एक्शन में नजर आई अधिकारियों ने एन आई टी की बढखल वल्लब गड़ और परिदबाद एस डीम उफिस का उचक ने दिक्षन किया और देखा कि कर्मचारी समय पर दफ्तर पहुंचते हैं या नहीं जोरान कई कर्मचारी नदारत मिले जिनके जांच टीम की योर से चांच की जा रहे हैं देले के मुखे मजरी अर्विन के जुवाल और पंजाब किसी हैं भगमत मान बुद्वार से दो दिन के हरियाना दौरे पर रहेंगे मिशन की शुरुआत करेंगे इस मौके पर आदमपूर में तिरंगा यात्र भी निकाली जाएगी इस मिशन से जुड़ने के लिए सब्वे विश्व विद्यालों की चात्र पहुंच रहे हैं मिशन के अंदर हरवर्ग के लोगों को अमंतृत किया गया है कॉंग्रस नेता भूपेंद्र सिंगुड़ा के बयान पर है रियाना की केबिटिट पंत्री अनिल विजने पलच्वार किया विजने कहा कि कॉंग्रस को हमेशा हर चीज में खोज नजर आती है उन्होंने कहा कि आज अंदुस्तान विश्व की पांच पी आर्थिक चक्ती बना हुआ है और वो उन्हें नजर नहीं आता आपको बता दे कि इस से पहले पूर्व सीम भूपेंद्र सिंगुड़ा ने बीज़पे की नीथियों से आम जनता की बेहाली की बात कही थी सोनाली फोकाट मर्डर मामले में गोवा पुलस की जांच जारी है हिसारो गुरुग्राम के बाद गोवा पुलस की टीम डॉडर सेक्टर बावन से तरावली अपार्टमेंट पहुंची यहाँपलिस की टीम ने फ्लाट की जांच कने के साथ साथ यहां रह रहे हैं लोगों से भी पूछता थ कि आपको बता दे कि इस से पहले गोवा पुलस की टीम ने गोरुग्राम में सोनाली के फ्लाट की जांच की सोनाली फोगाट के आते हैं मामले को लेकर बेटी एशुधरा ने प्रदान मत्री नरेंद रुगोदी और हर्याना की मुखे मत्री मनोहरलाल को ट्वीट किया बेटी ने ट्वीट में लिखा कि गोवापुलिस के से मामले की जाच लेकर CBI को हेंड ओबर कर दी जाया आपको बता दे कि सोनाली फोगाट का परिवार गोवापुलिस की जाच से संतिष्ट नहीं है सुनाली फोगाट महड़ मामले में आरोपी सुधीर सांगवान और सुखविंदर को गोवा पुलिस ने मापुसा कोट में पेश किया कोट ने दोनो आरोपियों के रिमान बढ़ा दी है और हर्याना से जुटा है सुबूतों को लेकर गोवा पुलिस अब उन से पूछ साज करेगा आपको बता दे कि सुनाली माड़ मामले में गोवा पुलिस हर्याना की गुरुग्राम उत्यप्रदेश के नौयरा में भी चार्ज कर रही है पत्याबाद में हर्याना रोडवेस बस के टकर में महिला टीचर की मौत हो गई भी हुदा सेक्टर 3 के पास यहादसा हुआ महिला टीचर की पहचान अनुपमा के तौर पर की गई है वो गाओं भडो वाली केस सरकारी स्कूल में तैना थी गटना के बाद बस चौलक परार हो गया पुलिस ने शाब को कबज में लेकर पोस मौटम के लिए बेच दिया है गुरुगराम में कराइम ब्रांच ने बीजेपी नेता सुबीर खाचाना के हत्या मामले में एक शूटर को गिरफतार कर और मामले का खुलासा कर दिया है एसे पी कराइम की माने तो पकड़ा गया शूटर योकेश और फसीलू राज़स्तान का रहने वाला है और हत्या के मास्टर माइन चमन गुर्जर का खास दोस्त है पूस्तात में शूटर योकेश ने खुलासा किया कि चमन ने जीजा की हत्यार से पहले पूरी तैयारी की हुई थी फिलाल पुलिस मामले की जांच कर रही है